कंटेनर से मवेशी तसकेडिक का मामला देवलापार में उजा कर हुआ है कंटेनर ट्रक में निर्देता पुर्वक लाद कर ले जारे 62 मवेशियों को मुक्त किया गया यह कारवाई नाकपुर ग्राविन पुलीस की यातायात विभाग ने गुर्वार की शाम देवलापार थाना अंतरगत बांदा परिसर में की है इस मामले में तीन लोगों को पकड़ा गया है आरोपियों में चालक सिद्धी रहस खान उम्र 26 साल उसके साथ ही फिरोज 19 वर्ष और अंसार इसमाईल खान उम्र 26 वर्ष शामिल है तीनों मद्धप्रदेश के रहने वाले है यातायात विभाग के ASI शेलेश खुबरागडे उनके साथ ही कर्मिचारी शंकर मडावी और वनिता शेंडे बांदा परिसर में नाकाबंदी लगा कर वहनों की चेकिंग कर रहे थे इसी दोरान कंटेनर ट्रक क्रमांग HR 55-24-15 वहां पहुचा संदे के आधार पर उसकी जाज की गई इस दोरान उसमें कुल 64 मवेशी ठूस ठूस कर लादे थे दो मवेशियों की मौत हो गई थी पंचनामा कर मवेशियों को देवलापार के गोविज्यान अनुसंदान के इंदर भीजवाया गया मवेशियों की कीमत 6,20,000 रुपे बताई गई है 21,40,000 रुपे का कंटेनर ट्रक भी जब किया गया देवलापार पुलीस की कार्य प्रनाली पर संदेज़त आया जा रहा है सूत्रों के अनुसार या तायाद पुलीस करमिचारी पशुत तसकरी में लिप कंटेनर ट्रक के खिलाब कारवाई कर रहे थे उक्त सरकारी वहार में स्वयम थानिदा मौजुद होने के बाद भी कही जा रही है इससे देवलापार पुलीस की कार्य प्रनाली पर संदेज जताय जा रहा है BCN News के लिए देवलापार से अरुन महाजन की रिपोर्ट